परमार्पा को हमने नहीं देखा है हमने नहीं देखा आपने किसी ने देखा है तो ठीक बात है लेकिन हमने अपने आपको देखा है हम अपने आपको बता सकते हैं कि हम कैसे हैं किसी की उमर 20 साल होगी किसी की उमर 50 साल होगी किसी की उमर 40 साल होगी कभी आपको लगा क्या कि हम पुराने हो गए हम महसूस करते हैं कि हम जैसे थे पहले वैसे ही आज भी है और ये किबल इसलिए क्योंकि आत्मा का सुरूप जो है नित्यनमी है हर पल एक जैसा रहता है आत्मा एक जैसी रहते है आत्मा हमारी जब आत्मा को हम महसूस करने लगते हैं आत्मा के मूल सुरुक को हम जाने लगते हैं तो देह के परिवी से हम आजाद हो जाते हैं और देह के बन्धन के प्रभाव जो है न वो हमको आहत नहीं करते परेशान नहीं करते, दुखी नहीं करते आज हम सबके दुखा कारण क्या है अब जनम से कोई सावर है कोई गोरा है कोई लंबा है कोई नाटा है कोई बहुत बुधिमान है कोई कम बुधिमान है आसपस के लोग हमको ताना मारते हैं ये तुम्हारे पास ये नहीं है वो नहीं है ये नहीं है प्रिश्रम करते हैं पाते भी हैं पाना गलत भी नहीं है लेकिन जो हमारी जरूरत है उस पर हम क्या करें कि हमको क्या चाहिए दुनिया के लिए दुनिया को दिखाने के लिए हमको कुछ नहीं चाहिए एक बहुत सुन्दर सी बात बता रहे हैं लड़का धीरे-धीरे पढ़ चिडिया की तरह उड़ जाएगा ठीक है अब मिला क्या खाली एक सी मिला भावनात्मक लगाओ कि हमारा घर हमारा परिवार हमारा संतान हमारा वंश गाया है लेकिन खाली इसलिए तो हम नहीं आये थे ने इस धर्थी पर ये तो पशू भी कर रहे हैं भी कर रहे हैं तो संसार में ये रिष्टा नादा जो है इसमें आप जुड़िये शामिल रहे है लेकिन उसमें पूरी तरह से उलज़िये मत उन सब में रहते हुए इस बात का ख्याल रखे कि जीवन में परमलक्ष जो हमारा है वो भगवान को पाना है भगवान को जानना है भक्ती करके अपने जीवन में मुप्ती हासल करनी है यह तो फिर बुढ़ाबे तक जो है आदमी इसी प्रपंच में उलज़ा रहता है और वो हासल कुछ नहीं होता है मरनिक बात का होगा लेके जाए गादा जिस लड़का को आप पाल पुष के जनम दे के बढ़ा करते हैं आज बता हो लड़का आपके सुख का कितना साधन बना हुआ है बहुत कम ऐसे लड़के हैं जो माता पिता को सुख पोजा रहा है अधित्तर लईके जो हैं माता पिता को कुछ नहीं दे पाते हैं और फिर भी माता पिता जो है अपने बच्चे के मुह में लिपटे रहते हैं लिपटने की ज़रूरत बच्चों के मुह में नहीं भगवान की प्राप्ति में है